Good morning everyone. आज हम देखेंगे chapter 11 epilepsy and antiepileptic drugs का पार्ट 3। इससे पहले हमने देखा था पार्ट 2, जिसमें हमने classification of antiepileptic drugs देखा था और उसमें हमने फिनोटोइन और मिथोइन ड्रग को डिस्कस किया था। तो ये पार्ट में हम देखते हैं इसके आगे के ड्रग। तो इसमें आएगा पहला ड्रग आपका बार्बिचुरेट। तो Barbiturates जो है ये ड्रग भी यूज होता है as an anti epileptic drug. The anti-epileptic activity of barbiturate is similar to that of phenytoin sodium, but in addition it also increases the seizure threshold. तो इसकी एक्टिविटी जो है बार्बिचुरेट की ये सिमिलर है फिनिटोइन सोडियम जैसी, but in addition to that it increases the seizure threshold. तो जो भी पेशेंट बार्बिचुरेट का ट्रीटमेंट ले रहा है, तो अगर हम एक एग्जांपल लें कि भाई वो पेशेंट को अगर एक 100 वोल्ट का शॉक दे दिया हमने और उसको एपिलेप्टिक अटैक आया और बाद में उसे ट्रीट किया हमने बार्बिचुरेट से, तो बार्बिचुरेट से ट्रीटमेंट के बाद सेम वही पेशेंट को अगर हम 100 वोल्ट का शॉक देते हैं तो उसे एपिलेप्टिक अटैक नहीं आएगा due to increase in the seizure threshold. जो सीजर का थ्रेशोल्ड है उसका बढ़ गया है due to treatment of barbiturate. It is used as a treatment for all the regime epilepsy condition except petit mal epilepsy. तो पेटिट माल EPILEPSY जिसे हम अब्सेंस EPILEPSY भी बोलते हैं, ये EPILEPSY को छोड़ दिया जाए तो बाकी सब EPILEPSY के लिए बार्बिचुरेट एज अ ट्रीटमेंट करके यूज होता है। उसके बाद generally combination of phenytoin and phenobarbitone is used in the grand mal and other epileptic seizure. तो कॉम्बिनेशन जो है फिनोबार्बिटोन और फिनिटोइन का जनरली यूज होता है ग्रैंड माल EPILEPSY में और अदर एपिलेप्टिक सीजर्स में, सिर्फ पेटिट माल EPILEPSY में इसका यूज नहीं होता है। Phenytoin prevents the spread of electrical activity but does not seem to abolish focus, whereas phenobarbitone reduces both the focus and spread. तो फिनोटोइन क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जो होती है जो कि न्यूरॉन्स के बीच में होती है वाया एक्शन पोटेंशियल, उसको प्रिवेंट करने का काम करता है। बट जो फोकस एरिया है, जो सेरिब्रल कॉर्टेक्स में जो भी फोकस एरिया है जहाँ पे डिस्टर्बेंस आया है न्यूरॉन्स का, वहाँ पे फिनिटोइन एक्ट नहीं करता है, वहाँ से जो डिस्टर्बेंस है न्यूरॉन्स का उसे वो एबॉलिश नहीं कर पा, पा, कर पाता। Whereas phenytoin reduces both the focus and spread. तो फिनिटोइन क्या करता है, डायरेक्टली सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे एक्ट करता है, जिसके वजह से सेरिब्रल कॉर्टेक्स में जो फोकल एरिया है जहाँ से इनिशिएट हुआ है सीजर और एपिलेप्सी, वह वहाँ पे एक्ट करता है और अल्टीमेटली वहाँ का फोकस एरिया को डिप्रेस करता है, जिसके वजह से जो सीजर का स्प्रेड है वाया न्यूरॉन्स वो भी रिड्यूस हो जाता है। Phenytoin electrically stabilize cell membrane and prevent post tetanic potential, जिसे पीटीपी भी बोलते हैं। On the other hand phenobarbitone increases the post synaptic response to the inhibitory transmitter, जिसे हम गाबा बोलते हैं। तो फिनिटोइन क्या करता है, अल्टीमेटली सोडियम चैनल्स पे एक्ट करता है, जिसके वजह से सोडियम जो है ये न्यूरॉन्स के अंदर ना जाए और ट्रिगर कर, न्यूरॉन्स को ट्रिगर ना करे उनका एक्शन। अगर न्यूरॉन्स का एक्शन ट्रिगर हो गया तो अल्टीमेटली वो रिलीज करेंगे न्यूरोट्रांसमीटर, जो कि उसके नेबर न्यूरॉन के रिसेप्टर एक्सेप्ट कर लेंगे और वो भी ट्रिगर हो जाएंगे, जिसे हम बोलते हैं पोस्ट टिटैनिक पोटेंशियल। तो अल्टीमेटली फिनिटोइन क्या करता है, सेल मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज करता है, जिसके वजह से जो न्यूरॉन्स है, न्यूरॉन्स का एक्शन पोटेंशियल नहीं हो पा, डिस्टर्ब नहीं हो पाता और वो वजह से न्यूरॉन जो है वो स्टेबल कंडीशन में रहता है और उसके आगे के न्यूरॉन्स भी उस पर एक्ट नहीं करते हैं। On the other hand phenobarbitone क्या करता है, फिनोबार्बिटोन क्या इनहिबिटरी ट्रांसमीटर जो है गाबा, ऐसे न्यूरॉन्स पे एक्ट करता है, जिसके वजह से गैबा अमाइनो ब्यूटेरिक एसिड जो है ये रिलीज होता है, जो कि इनहिबिटरी इन एक्शन है। तो ये गामा गैमा अमाइनो ब्यूटेरिक एसिड जो होता है, जो कि इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर है, ये डिप्रेस करता है आपके ब्रेन को। तो उसके वजह से भी जो एपिलेप्टिक सीजर और एपिलेप्सी है वो रिड्यूस होती है या कम होती है। इसके बाद कॉम्बिनेशन ऑफ फिनिटोइन और फिनोबार्बिटोन ये रिड्यूस करते हैं सिस्टमिक टॉक्सिसिटी। अगर हम इसको सिंगल ड्रग करके ट्रीटमेंट में यूज़ करें लाइक फिनोबार्बिटोन को या फिनोटोइन को, तो इससे टॉक्सिक इफेक्ट भी दिख सकते हैं, बट इसको कॉम्बिनेशन में हम यूज़ करें तो ये सिस्टमिक टॉक्सिसिटी भी रिड्यूस करता है। स्पेशली फिनोबार्बिटोन जो है ये सिस्टमिक टॉक्सिसिटी इंड्यूस करने में मेन प्रॉब्लमेटिक ड्रग है।
इसके बाद phenobarbitone therapy should be reduced gradually as sudden cessation of phenobarbitone leads to convulsion. तो फिनोबार्बिटोन थेरेपी जो है ये धीरे धीरे कम करना है, इसको सडनली हमें बंद नहीं करना है। अगर हम इसको सडनली बंद कर देते हैं तो कन्वल्जन फिर से आने के चांसेस है। सॉरी, मेरा ये जो वीडियो है ये मैं मोबाइल पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इससे पहले मैंने लैपटॉप पे कम से कम छः बार रिकॉर्ड किया, बट वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया, तो फाइनली मुझे मोबाइल पे आना पड़ा। तो थोड़ा सा आपको इशू जाएगा पावर पॉइंट दिखने में, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। उसके बाद आते हैं हम Carbamazepine पे। तो Carbamazepine भी एंटी कन्वल्जन ड्रग है। इसका भी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो है ये फिनिटोइन जैसा ही है। It prevents the spread of the seizure discharge from focus and in addition elevate the seizure threshold. तो ये जो है Carbamazepine ये सीजर को स्प्रेड करने, सीजर का जो स्प्रेड है फ्रॉम फोकल एरिया उसे प्रिवेंट करता है और इसके अलावा सीजर का थ्रेशोल्ड भी बढ़ाता है, जिसके वजह से पेशेंट को इजीली नेक्स्ट टाइम कन्वल्जन और epilepsy का अटैक नहीं आता है। उसके अलावा beside this it is found effective in prophylactic treatment of generalized tonic clonic seizure. तो इसके अलावा जो है जिस पेशेंट को जनरलाइज्ड टोनिक क्लोनिक सीजर आ चुका है उसे एज अ प्रोफाइलैक्टिक ट्रीटमेंट करके भी आप Carbamazepine को दे सकते हैं, जिसके वजह से उसको आगे चल के जनरलाइज्ड टोनिक क्लोनिक सीजर का अटैक ना आ पाए। उसके बाद it is also use to treat pain associated with trigeminal neuralgia. तो ट्राइजेमिनल न्यूराल्जिया क्या होता है, जो न्यूरॉन्स होते हैं फेस के, ये न्यूरॉन्स क्या करते हैं, पेन प्रोड्यूस करते हैं और ये पेन को ट्रीट करने के लिए Carbamazepine यूज़ कर सकते हैं एज अ ट्रीटमेंट। तो ये हो गया Carbamazepine. इसके बाद आता है नेक्स्ट ड्रग प्रीमिडोन। तो प्रीमिडोन भी एंटी कन्वल्जेंट ड्रग है जो कि स्ट्रक्चरली रिलेटेड टू फिनोबार्बिटोन है। It has anticonvulsant activity of its own, but it also metabolized to phenobarbital and pheno, phenyl ethyl malonamide, जिसे पेमा बोलते हैं। Both of them are active anticonvulsant. तो इसका एक एडवांटेज है प्रीमिडोन का, ये खुद एक्ट करता है as an anti convulsant, but इसके अलावा जब ये मेटाबोलाइज होता है बाय लीवर तो इसके जो मेटाबॉलिक प्रोडक्ट है फिनोबार्बिटल और फिनाइल इथाइल मेलोनामाइड, ये दोनों भी एक्टिव एंटी कन्वल्जेंट ड्रग करके एक्ट होते हैं।
तो प्रीमिडोन को यूज़ कर सकते हैं हम प्रोफाइलेक्टिक कंट्रोल और treatment of generalised tonic clonic, temporal lobe and focal cortical epilepsy में। तो प्रीमिडोन के बहुत सारे एडवांटेज है, जैसा कि वो खुद एंटी कन्वल्जेंट है, उसके मेटाबोलाइट भी एंटी कन्वल्जेंट एक्टिविटी दिखाते हैं, इसलिए ये यूज़फुल है फॉर प्रोफाइलेक्टिक ट्रीटमेंट। मीन्स जिस पेशेंट को generalise tonic clonic seizure, temporal lobe and focal cortical epilepsy आया हुआ है, उसको आगे चल के ये सब चीज़ें का और EPILEPSY ना आए, इसलिए हम primidone as a prophylactic treatment दे सकते हैं। इसके बाद it is used in combination with phenytoin therapy. तो इसके पहले ही हम देख चुके हैं कि फिनिटोइन को हम फिनोबार्बिटोन के साथ यूज़ कर सकते हैं और प्रीमिडोन का मेटाबॉलिक प्रोडक्ट भी फिनोबार्बिटल है, तो हम प्रीमिडोन को फिनिटोइन के साथ कॉम्बिनेशन में दे सकते हैं फॉर द ट्रीटमेंट. उसके बाद आते हैं हम ट्राइडायन और ट्रॉक्सिडोन पे। तो ट्राइडायन ये पहला नाम था, उसको बाद में ट्रॉक्सिडोन कर दिया गया। तो Troxidone is quite efficient in suppressing laptazole convulsion and there seem to be a specific mutual antagonism between the two compounds. तो ट्रॉक्सिडोन जो है ये क्वाइट इफिशिएंट है इन सप्रेसिंग लैप्टाजोल कन्वर्जन। तो लैप्टाजोल जो है ये जनरली यूज करते हैं drug to induce convulsion in animal. तो एनिमल को कन्वर्जन प्रोड्यूस करने के लिए लैप्टाजोल यूज़ करते हैं। जब भी कोई हमें Antiepileptic drug टेस्ट करना होता है तो हमें एक्सपेरिमेंटल एनिमल में कन्वर्जन प्रोड्यूस करना पड़ता है। To produce that convulsion we use laptazole. तो ट्रायोडोन जो ट्रॉक्सिडोन जो है ये इफिशिएंट है लैप्टाजोल इंड्यूस कन्वर्जन को सप्रेस करने में, और ये दोनों ड्रग जो है ये म्यूचुअल एंटागोनिस्ट है, एक में केमिस्ट ट्रॉक्सिडोन और लैप्टाजोल। उसके बाद the electro convulsive threshold in experimental animal is definitely elevated by Troxidone. अगर एक्सपेरिमेंटल एनिमल को हमने इलेक्ट्रिक शॉक दिया और जिसके वजह से उसे कन्वर्जन आया है और बाद में उसे ट्रीटमेंट दी हमने ट्रॉक्सिडोन से, तो नेक्स्ट टाइम वही एनिमल को अगर हम इलेक्ट्रिक शॉक देते हैं तो अल्टीमेटली उसमें कन्वर्जन नहीं आएगा due to treatment of Troxidone. तो ट्रॉक्सिडोन जो है ये अल्टीमेटली एलिवेट करता है थ्रेशोल्ड वो एक्सपेरिमेंटल एनिमल का, ठीक है।
It does not suppress the tonic phase of the convulsion to the same extent as phenytoin और फिनोबार्बिटोन। तो tonic and clonic phase epilepsy जो होता है उसमें जो टोनिक फेस होता है इसको सफिशिएंटली सप्रेस नहीं करता है ट्रॉक्सिडोन, जिसके वजह से इसको जनरलाइज टोनिक क्लोनिक EPILEPSY में यूज़ नहीं करते। जितना फिनोटोइन और फिनोबार्बिटोन काम करता है उतना ट्रॉक्सिडोन काम नहीं कर पाता, इसलिए इसको जनरलाइज टोनिक क्लोनिक EPILEPSY में यूज़ नहीं करते। Troxidones and its methyl derivative paramethadione और dimethyl ethyl compound are specific in petit mal which is ordinarily difficult to control. तो पेटिट माल EPILEPSY जिसे हम एब्सेंस EPILEPSY बोलते हैं, तो ऐसे एब्सेंस EPILEPSY और पेटिट माल में जनरली ट्रॉक्सिडोन और उसके डेरिवेटिव को यूज करते हैं as a treatment. Troxidone is capable of participating grand mal seizure and should not be prescribe for this condition. तो ट्रॉक्सिडोन को जो है ग्रैंड माल सीजर और ग्रैंड माल EPILEPSY में जनरली प्रिस्क्राइब नहीं करते एज अ ट्रीटमेंट और सिंगल ड्रग। ठीक है, ये क्या करता है, ग्रैंड माल सीजर को कम करने के जगह उसे बढ़ा देता है, इसलिए इसको एज ए ट्रीटमेंट करके कभी भी ग्रैंड माल सीजर और ग्रैंड माल EPILEPSY में नहीं देते हैं। इसके अलावा फिनिटोइन का कॉम्बिनेशन ट्रॉक्सिडोन के साथ नहीं देते हैं, बिकॉज फिनिटोइन क्या करता है, ये भी पेटिट माल अटैक्स का फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देता है, तो ये भी कॉम्बिनेशन हमें अवॉइड करना है while treating petit mal epilepsy और पेटिट माल एपिलेप्टिक पेशेंट। ठीक है, बट फिनोबार्बिटोन और ट्रॉक्सिडोन जो है ये प्रिवेंट करते हैं ग्रैंड माल अटैक। तो जब भी हमें ग्रैंड माल EPILEPSY में ट्रीटमेंट देना है और ट्रॉक्सिडोन यूज़ करना है, उसके साथ हमें फिनोबार्बिटोन एज अ कॉम्बिनेशन देना ही है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ट्रॉक्सिडोन को हमें as a single drug grand mal seizure में नहीं देना है क्योंकि वो सीजर का सीजर बढ़ाता है, कम नहीं करता। उसके बाद सेकंड, फिनोटोइन सोडियम को हमें ट्रॉक्सिडोन के साथ नहीं देना है, जिसकी वजह से पेटिट माल अटैक जो है जिसमें आते हैं, जो भी पेशेंट में आते हैं, उसका फ्रीक्वेंसी बढ़ जाता है। और तीसरा जो है कि भाई हम ट्रॉक्सिडोन को ग्रैंड माल अटैक में यूज़ कर सकते हैं, बट ट्रॉक्सिडोन हमें फिनोबार्बिटोन के साथ यूज़ करना है।
उसके बाद आते हैं हम डोज पे, तो वन और two gram daily in divided dose हम ट्रॉक्सिडोन को दे सकते हैं। इसकी ओरली कैप्सूल आती है जो कि पॉइंट थ्री टू ग्राम और थ्री हंड्रेड एम जी की होती है। Troxidone is absorb readily from the gut. Therapeutic dose produce analgesia and sedation. Large dose causes sleep, unconsciousness and depression of respiration. तो इसको हम वन और टू ग्राम डेली दे सकते हैं इन डिवाइडेड डोज। इसका थ्री हंड्रेड ग्राम का कैप्सूल आता है, ये एब्जॉर्ब होता है आपके गट में से और एनाल्जेसिक और सीडेशन इफेक्ट प्रोड्यूस होते हैं जब भी हम थेरापेटिक डोज देते हैं। बट अगर लार्ज डोज दे दिया है हमें, हमने पेशेंट को, जैसा कि टू ग्राम और थोड़ा मोर डोज, तो इसके वजह से पेशेंट में स्लीप आ सकता है, उसे नींद आ सकती है, या फिर वो अनकॉन्शियस हो सकता है, या फिर उसका रेस्पिरेशन जो है वो डिप्रेस हो सकता है। Troxidone is probably detoxicated in the liver by demethylation and is excreted in urine. Only about three percent of a single large dose can be chemically detected in the urine. तो ट्रॉक्सिडोन जो है ये डिटॉक्सिकेटेड होता है और डिटॉक्सीफाई होता है आपके लीवर में बाय डीमिथाइलेशन। उसका डीमिथाइल, मिथाइल ग्रुप जो है वो निकल जाता है, जिसे हम डीमिथाइलेशन बोलते हैं, और ये यूरिन से एक्सक्रीट होता है। और अगर हम यूरिन का अगर केमिकली टेस्ट करते हैं तो हमें ट्रॉक्सिडोन जो है ये थ्री परसेंट मिलता है अनमेटाबोलाइज फॉर्म में, बाकी का सभी मेटाबोलाइज हो जाता है। उसके बाद पैरामिथाडायोन, पैरामिथाडायोन आईपी जो है ये भी ट्राइडायोन का ही जैसा है। इसका डोज है point six to point nine gram, ये आईपी में है, रेफर किया गया हुआ है। तो इसका भी जितने भी हमने डिस्कस किए हैं ट्रॉक्सिडोन के पैरामीटर इसके सेम है। अनटूवर्ड इफेक्ट, अनटूवर्ड इफेक्ट में आएगा आपका फोटोफोबिया एंड हेमेरालोपिया और डे ब्लाइंडनेस, ये इसका अनटूवर्ड इफेक्ट है और इसे जनरली यही अनटूवर्ड इफेक्ट की वजह से प्रिस्क्राइब कम करते हैं। तो डे ब्लाइंडनेस में जो होता है जिसे हम जनरली ग्लेयर फिनोमिनॉन बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि आंखों के आगे वाइटिश लेयर आ जाता है, जिसकी वजह से आगे का कुछ दिखता नहीं है, और अगर आंखों पे हम कोई लाइट फ्लैश करते हैं तो उससे डर लगने लगता है। तो जो भी पेशेंट ट्रॉक्सिडोन का ट्रीटमेंट लेता है उन्हें ये चीज़ होता है, फोटोफोबिया एंड हेमेरालोपिया और डे ब्लाइंडनेस। तो डॉक्टर और फिजिशियन उन्हें प्रिस्क्राइब करते हैं कि दे शुड वियर और मस्ट वियर डार्क ग्लासेस। तो जो भी पेशेंट है ट्रॉक्सिडोन का ट्रीटमेंट ले रहा है उन्होंने डार्क ग्लासेस पहनना चाहिए, जिसकी वजह से उन्हें फोटोफोबिया ना हो और लाइट से कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा नौशिया, स्किन रैशेस ये अनकॉमन है। इसके अलावा aplastic anaemia and agranulocytosis have been reported often, तो ये भी कुछ कुछ पेशेंट में दिखता है, बट ये सभी साइड इफ़ेक्ट डिसअपियर हो जाते हैं अगर हम ट्रॉक्सिडोन का ट्रीटमेंट बंद कर देते हैं। तो ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। 300 mg का टैबलेट होता है जिसे हम थ्राइस डेली देते हैं, 3 टाइम देते हैं। और चीफ ड्रॉबैक है इसका ग्लेयर इफेक्ट, जो कि हमने अभी डिस्कस किया है, डे ब्लाइंडनेस। इसके अलावा ब्लड डिस्क्रेसिया जिसमें अप्लास्टिक एनीमिया एंड अग्रेनुलोसाइटोसिस आता है। तो ये चीज़ें आपके ट्रॉक्सिडोन से होते हैं और अगर हम इसको बंद कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली ये सब अनटूवर्ड इफेक्ट डिसअपियर हो जाते हैं। इसके बाद आते हैं हम फेनसक्सीमाइड में। फेनसक्सीमाइड भी एंटी कन्वल्जन ड्रग है। Study have shown that it antagonize laptazole convulsion in rat. तो लैप्टाजोल कन्वल्जन रैट में अगर है तो उसको एंटागोनाइज करने का काम फेनसक्सीमाइड करता है। It is specially useful against petit mal type but less effective than Troxidone और Tridione. तो ट्रॉक्सिडोन से लेस इफेक्टिव है और इसको आप पेटिट माल EPILEPSY में यूज़ कर सकते हैं। It also less active against mix form of petit mal, can form an initial treatment of unmixed petit mal seizure. तो जैसा कि ये लेस इफेक्टिव है ट्रॉक्सिडोन से, तो कॉम्प्लेक्स पेटिट माल में ये लेस एक्टिव है, बट इसको आप इनिशियल ट्रीटमेंट करके यूज़ कर सकते हैं for normal petit mal seizure patient. ठीक है, जो normal petit mal seizure patient होते हैं उसके ट्रीटमेंट के लिए और इनिशियल ट्रीटमेंट के लिए आप फिनसक्सीमाइड यूज़ कर सकते हैं। Toxic effect are relatively rare, ये इसका एडवांटेज है कि इसके टॉक्सिक इफेक्ट बहुत ही रेयर है। Nausea, vomiting, muscular weakness, drowsiness and occasional skin eruption sometimes occur, but serious hematological complication have not been notice. तो ये सेफ ड्रग है पेटिट माल EPILEPSY के लिए, इनिशियल ट्रीटमेंट करके हम यूज़ कर सकते हैं। टॉक्सिक इफेक्ट इसके बहुत ही रेयर है और नौशिया, वोमिटिंग, मस्कुलर वीकनेस जो भी है ये समटाइम ऑकर मीन्स ओकेजनली किसी किसी पेशेंट को आते हैं। और मेन एडवांटेज ये है कि इसमें हेमेटोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशन नहीं है, मीन्स ब्लड रिलेटेड कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है। जैसे कि इसके पहले के ड्रग्स में हमने देखा था उनको, उनमें ब्लड डिस्क्रेसियास और ब्लड डिसऑर्डर होने के चांसेस होते हैं। तो डोज इसका है पॉइंट फाइव और five hundred M G to one gram और थाउजेंड एम जी ट्वाइस और थ्राइस अ डे, दो से तीन बार हम ले सकते हैं और टोटल डोज हम एक दिन में एक से तीन ग्राम तक के ले सकते हैं। उसके बाद इथोसक्सीमाइड, इथोसक्सीमाइड और मिथसक्सीमाइड जो है रिसेंट एडिशन है और ये पेटिट माल और साइकोमोटर कंडीशन में यूज़ होते हैं, बट इनका जो एक्टिविटी है वो इंफीरियर है देन ट्रॉक्सिडोन। तो अगर हम कंपेयर करें तो ट्रॉक्सिडोन जो है ये पेटिट माल में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। Methosuximide can induce serious bone marrow and renal damage and not to speak of skin rashes and visual disturbance. तो मिथसक्सीमाइड जो है ये इंड्यूस करता है serious bone marrow and renal damage. ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। अगर बोन मैरो डैमेज हो गया तो अल्टीमेटली हमारे ब्लड सेल जो है ये बन नहीं पाएंगे और जिसके वजह से सीरियस इशू आ सकते हैं like aplastic anaemia and agranulocytosis. Renal damage हो गया तो अल्टीमेटली टॉक्सिक मटेरियल हमारे बॉडी में स्टोर होगा, स्टोर होते होते वो फिर ऑर्गन्स पे प्रॉब्लम करेगा, इशू करेगा, हमारे बॉडी में वाटर रिटेन रहेगा और अल्टीमेटली पेशेंट कोमा में या फिर डेथ होने का चांसेस है। इसलिए मिथसक्सीमाइड ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड ड्रग है। उसके कंपैरिजन में ethosuximide is less toxic and may be used with other drug. तो ये जो इथोसक्सीमाइड है ये लेस टॉक्सिक है और इसको आप अदर ड्रग लाइक फिनोबार्बिटोन और फिनिटोइन के साथ यूज़ कर सकते हैं as a choice of treatment.
उसके बाद आते हैं हम Diazepam पे। तो Diazepam ये बेंजोडाइजापिन कैटेगरी का है, इसको भी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। The muscle relaxation by diazepam is due to depression of central nervous system. तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को Diazepam डिप्रेस कर देता है, जिसके वजह से उसका मसल रिलैक्सेशन एक्शन मिलता है। They increase the seizure threshold and act as an anticonvulsant. तो ये इसका एडवांटेज है कि भाई ये सीजर का थ्रेशोल्ड बढ़ाता है, पेशेंट को सीजर इजीली नहीं आता है। जो भी पेशेंट Diazepam का ट्रीटमेंट ले रहा है उसे सीजर इजीली नहीं आता है, और इसके अलावा ये एंटी कन्वल्जेंट करके अच्छा काम करता है। Diazepam given parenterally block convulsion induced by chemical and electrical stimuli in animal. तो एनिमल जो है एक्सपेरिमेंटल एनिमल, अगर उसको हम केमिकली और इलेक्ट्रिकली इंड्यूस करते हैं कन्वल्जन, तो Diazepam ऐसे एनिमल को हम पेरेंटरली जब देते हैं तो वो कन्वल्जन को ब्लॉक करता है, एनिमल्स को कन्वल्जन जो आता है उसको ब्लॉक करके एनिमल का कन्वल्जन वो कम करता है। The drug acts on neuron containing GABA which is inhibitory in action and is mainly responsible for anticonvulsant action. तो Diazepam क्या करता है, न्यूरॉन, ऐसे न्यूरॉन्स पे एक्ट करता है जिसमें गाबा न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करने की कैपेसिटी है, जो कि इनहिबिटरी इन एक्शन है, जो कि आपके सीएनएस को डिप्रेस करने का काम करता है, और वही मेन रिस्पॉन्सिबल है Diazepam के एंटी कन्वल्जेंट एक्शन के लिए। तो यहाँ पे हमारा epilepsy and anti epileptic drugs का पार्ट थ्री ख़त्म हो गया, अल्टीमेटली पूरा चैप्टर ख़त्म हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो then like, share and subscribe. Thanks for watching.